रंग भरी होली का त्यौहार पूरे देश में 25 अप्रैल को मनाया जाएगा। जगह-जगह पिचकारी और गुलाल की दुकानें सज चुकी हैं, लोग अपनी तैयारियों में जुट गए हैं। ऐसे में हम राजधानी लखनऊ के मनकामेश्वर मंदिर में इस समय मौजूद है। हमारे साथ आप देख सकते हैं यहाँ की महंत श्री दिव्यगिरी महाराज जी मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि किस तरह की महत्ता है और क्या, अ, महत्व है यहाँ की होली का और यहाँ की विशेषताओं का। अ, महाराज जी बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ जो मनकामेश्वर का ये जो प्रांगण है, यहाँ होली, अ, कैसी मनाई जाती है और क्या महत्व है होली का, हम और हमारी जनता जानना चाहती है आपसे।
जी बिल्कुल। वैसे तो पच्चीस मार्च को होलिका हम लोग जो रंग खेलते हैं उस दिन है, परंतु चौबीस मार्च को ग्यारह बज के तेरह चौदह मिनट से एक घंटा चौदह मिनट का मुहूर्त है। एक घंटे के अंदर होलिका का प्रज्वलन हो जाना चाहिए, जो कि हमारा वैसे तो सांस्कृतिक पारंपरिक और धार्मिक महत्व है ही इस त्यौहार का, परंतु जैसे फागुन मास लग जाता है, हम लोग होली का सब सारे लोग जितने हिंदू धर्म वाला हम भी हैं, सब इसका इंतज़ार करते हैं। और चूँकि जो होलिका दहन है उसको बहुत परंपरागत ढंग से करना चाहिए। आ, मेरा जिस जो जितने लोग सुन रहे हैं सारे श्रोतागण से यही निवेदन रहेगा, और जो हिंदू धर्म में कम से कम आ, जो एक उपला या जो भी सामग्री दहन में डालते हैं उन सबसे निवेदन ये रहेगा कि जो होलिका दहन होता है, कभी-कभी क्या होता है ना, आप चौराहे पर देखेंगे उसमें बहुत प्लास्टिक, कचरा या अन्य अन्य ऐसे आ, सामान डाल देते हैं जो बिल्कुल नहीं डालने चाहिए, क्योंकि होली के दहन का ही महत्व है और उसके पश्चात फिर हम लोग रंग खेलते हैं। और जब होलिका को होलिका उसमें बैठी हुई थी प्रहलाद जी को लेके, तो प्रहलाद जी नहीं जलते हैं और उनकी बुआ होलिका जल जाती हैं। तो ये हमारा बुराई पे अच्छाई की जीत का पर्व है, जो कि पूरे भारतवर्ष में होलिका जलाई भी जाती है और रंग खेले भी जाते हैं। और आपसी भाईचारा, एकता तो खैर इसका है ही, इसके मूल में वो तत्व, परंतु होलिका दहन के समय को जानना चाहिए और उसी मुहूर्त में होलिका प्रज्वलित करनी चाहिए। सात परिक्रमा लेना चाहिए, जो भी आप सामान उसमें डालना चाहते हैं, जैसे कुछ लोग गुजिया बना के उसमें डालते हैं, तिल है, जौ है, उसमें डालते हैं, और फिर नरसिंह भगवान का उसमें मन में ध्यान रखते हैं। कुछ लोग होलिका की प्रतिमा भी बनाते हैं और प्रहलाद जी गोद में होते हैं, परंतु इन तीनों का ही प्रहलाद जी का आह्वान करना चाहिए और नरसिंह देवता का भी उसमें ये याद करके या प्रतिमा रख सकते हैं तो प्रतिमा करके आप सात परिक्रमा दें, हो, होलिका प्रज्वलित करें। तदुपरांत सुबह में भोर में रंगों से आपस में जो सौहार्द है वो आपस में बनाए रखना चाहिए और होली खेलनी चाहिए।
अच्छा महाराज जी, अर्धरात्रि को मतलब आधी रात के समय होलिका जलाई जाती है, ऐसा क्यों?
देखिए भैया, वो तो मुहूर्त है, जैसे पिछली वर्ष का दो दिवसीय लोग मना रहे थे, परंतु जो फागुन मास की पूर्णिमा होगी उसकी मतलब ज़रूरी नहीं है कि अर्धरात्रि में ही उसका मुहूर्त हो, परंतु अक्सर भद्रा ना लगे ऐसा हम लोग मुहूर्त देखते हैं और लगभग लगभग वो शाम या रात्रि में ही मुहूर्त आ जाता है।
अच्छा, कुछ शहरों में 26 तारीख को भी होली मनाई जाएगी, बताया जा रहा है कि 25 तारीख को भद्रा लग रहा है, तो ऐसा क्या है?
देखिए, वैसे तो हम लोग पूर्णिमा में दहन और उसके तदुपरांत रंग खेलने का प्रावधान है, परंतु जो पूर्णिमा लग रही है वो चौबीस की सुबह से लगेगी और पच्चीस की सुबह तक ही है, बारह बजे के आसपास तक है। तो उस तिथि में अगर आप बारह बजे तक खेलना चाहते हैं, क्योंकि हर जो हमारा हिंदू धर्म का तिथि या त्यौहार देखते हैं हम लोग, भोर से जो तिथि मिल जाती है उसी तिथि को हम लोग लेके या पूरे दिन को मानते हैं, तो आप सुबह खेल सकते हैं।
अच्छा, आ, कुछ जैसे रंग होते हैं, गुलाल होते हैं, कुछ ऐसे भी गुलाल होते हैं जिसके साथ मतलब उस जिसका लोग उपयोग करते हैं जिससे काफ़ी समस्याएं होती हैं, तो क्या हमारे दर्शकों को बताएंगे कि कौन सी ऐसी चीज़ है जिसका उपयोग करना चाहिए या कौन सा ऐसा गुलाल या ऐसा कौन सा रंग है जिसका उपयोग नहीं करना चाहिए?
हाँ, देखिए, बाज़ार में जो बहुत ही प्रगाढ़ वाले रंग होते हैं, जिनको कच्चा रंग कहते हैं, कभी-कभी उसमें शीशा वगैरह की मात्रा भी पाई जाती है, उन रंगों से बचना चाहिए। और वैसे भी जो पूर्व में हम लोगों की होली का महत्व है या जो हम लोगों की धार्मिकता को लिए हुए रंग हैं, वो सिर्फ फूल वाले रंग होते हैं, जैसे जिनको अभी हम लोग इकोनॉमिक कलर से बोलते हैं, वो तो बहुत ही फूलों से बनाए जाते हैं। आजकल भी थोड़ा सा है बजट को लेके कि वो थोड़े महंगे होते हैं, परंतु अगर आप प्राकृतिक कलर को यूज़ करेंगे तो बेहतर है, और ना भी करें तो कम से कम एक दूसरे के फेस पे जो गाढ़े वाले रंग होते हैं जिनमें बहुत ख़तरनाक सामान मिला रहता है, वो तो बिल्कुल भी प्रयोग ना करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप अगर आप लोगों को अच्छा कलर नहीं मिल रहा है तो सिर्फ मत्थे पे एक टीका, कोई भी रोली का या सफ़ेद चंदन, ये भी यूज़ कर सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने देखा कि महंत जी ने कहा कि ये जो होली का त्यौहार है ये फूलों से बने रंग से ही खेलें और जो डार्क कलर यानी थोड़े गाढ़े होते हैं जिससे नुकसान हो सकता है उसके साथ ना ही खेलने का होली प्रयास करें और हो सके तो सिर्फ एक दूसरे को गुलाल ही लगाएं। वीडियो जर्नलिस्ट शैलेंद्र कुमार शर्मा के साथ गौरव उपाध्याय, Janmat News, लखनऊ।